Hello friends, welcome to our channel stock engineers. So guys, आज हम इस वीडियो में निफ्टी का एनालिसिस करने वाले हैं और हमने जो लास्ट टाइम अपने लेवल्स पे बात की थी उनको भी हम एक बार रिवाइज करते हैं। तो सबसे पहले मैं चलता हूँ डेली पे देख लेते हैं। तो डेली पे हमने देखा था कि एक हमारा लेवल था जिसको हमने हम बार बार बोला था कि 18,440 जब तक ऊपर की तरफ ना टूट जाए अच्छे से तब तक आपको एंट्री नहीं करनी चाहिए। तो one candle rejection, second, third and then fourth, right. तो वो लेवल नहीं टूटा। आवरली में अगर हम देखेंगे तो हमें क्लियरली दिखेगा कि अभी हमें एंट्री करनी नहीं चाहिए थी और हमने यही बात पहले बोली थी कि अभी हम कैश में बैठेंगे, हमें कोई हमें डायरेक्शन नहीं मिल रही है, रेंज चाहिए। तो अभी हम रिसेंटली क्या देख रहे हैं, अगर हम देखें तो ये लेवल टच हुआ, डाउन गया, अप साइड गया, इट मीन्स एक हायर हाई बना लेकिन एक लोअर लो भी बन रहा है, एक हायर हाई एक लोअर लो। तो एक इसको बोल सकते हैं ये लाउड स्पीकर टाइप का एक पैटर्न का नाम होता है। तो ये लाउड स्पीकर हमारा पैटर्न हो गया। तो ये जिस तरफ टूटेगा उस तरफ हमारी मूव अच्छी आ सकती है। लेकिन यहाँ पर एक चीज और नोटिस करने की है कि आपका अप साइड में काफी स्लो मूव है, डाउन साइड में अप, फिर अप साइड में एक तेज मूव आई, धीरे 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 आई, लेकिन एक अच्छी मूव फिर से अगेन डाउन। तो बड़ा ही इनडिसिसिव एरिया है। अब जैसे कि हम बात कर रहे हैं अपने डेली चार्ट पे, तो डेली चार्ट पे आप देखोगे ये एक लेवल, ये एक लेवल कितनी बार टेस्ट हुआ है, कितना बड़ा लेवल है स्विंग के लिए, और आपका जो ये ब्रेकआउट हुआ था यहाँ पर रुक कर फिर अच्छा फॉल आया था एंड देन इसने क्या किया था, इसको ब्रेक किया था। तो अगेन यहाँ पर एक माइनर सा रिटेस्ट हुआ था जो लास्ट टाइम हमने अपनी वीडियो में बात भी की थी, एंड देन अब वापस वहीं पे आ रहा है। तो अब यहाँ पर क्या पॉसिबिलिटीज है, इसी लेवल पे आकर या तो ये एक इनवर्स हेड एंड शोल्डर बनाए और इस तरह से ऊपर चला जाए, क्योंकि बहुत ज्यादा गिरने का उम्मीद नहीं है क्योंकि ट्रेंड हमारा अप ट्रेंड है, ठीक है। In even inverse head and shoulder बनेगा तब भी ज्यादा गिरने की उम्मीद नहीं है कि बिल्कुल इसका पूरा ही टारगेट बनेगा। तो एक ऐसा इनवर्स हेड एंड शोल्डर बनकर इस तरह का यहाँ तक कहीं पर गिरकर और वापस रिवर्स हो सकता है, ठीक है। सेकंड चीज कि यहाँ से वापस ऊपर ही चला जाए, जरूरी नहीं है कि इनवर्स हेड एंड शोल्डर पूरा करे, लेकिन चांसेस ये हैं, चांसेस अगेन कि यहाँ पर हो भी सकता है बिल्कुल नीचे चला जाए, लेकिन चांसेस ये हैं कि ये गैप हुआ था, देखो कितना अच्छा गैप था, फिर यहाँ पर रिटेस्ट हुआ, फिल हो गया, फिर अगेन यहाँ से वापस जा सकता है। तो Shorters के लिए ये वीडियो है। Shorters अगर आप शॉर्ट करके बैठे हो तो जैसा कि हम कल बात कर रहे थे कि इस पॉइंट पे आपका ये जो रिजेक्शंस दिख रहे हैं, तो रिजेक्शंस ये हो सकता है कि आप जो भी अपना जो शॉर्ट करके बैठा है इस पॉइंट पे जहां पे एग्जैक्ट रिजेक्शन आई थी, तो जिसने भी शॉर्ट किया होगा कल इसमें, तो आपको यहाँ पर क्या करना चाहिए, एटलीस्ट अपना बुक कर लेना चाहिए या फिर अपना स्टॉप लॉस तो ट्रेलिंग स्टॉप लॉस तो मैंडेटरी ले ही लेना चाहिए, क्योंकि जरूरी नहीं है कि वो एक हजार पचास और ये देखो एक लेवल है ये कितना फोर्टी, तो आपको अगर देखें तो यहाँ से डिफरेंस कितना है इस सपोर्ट और इस सपोर्ट से, ये जो लो बना है डिफरेंस कितना है, करीब करीब 20 पॉइंट का डिफरेंस है। तो 20 पॉइंट के डिफरेंस के लिए जरूरी नहीं है कि वो एग्जैक्ट पॉइंट पे कोई एग्जिट करेगा। जो भी Shorters हैं वो अभी धीरे-धीरे अपनी क्या है पोजीशंस को डाउन कर सकते हैं और यहाँ से एग्जिट कर लेना चाहिए। यानी ओवरऑल मार्केट गिर रही है, लेकिन Shorters को इस, इस टाइम पे कोशिश रहना चाहिए, क्योंकि लॉन्ग वाले तो एंटर कर ही नहीं रहे हैं, Shorters को कोशिश होना है। प्लस अब जरूरी नहीं है कि आप यहाँ पर क्या करो, अप, अपनी पोजीशन को अपोजिट करो। अपोजिट मीन्स आप बाय करना शुरू कर दो या फिर कॉल बाय कर लो या फिर पुट ऑप्शन लो। नहीं, आपको ये नहीं, जरूरी नहीं है कि हर जगह आपको इस तरह की आपको सारी की सारी मूव आपको कैच करनी है। लेकिन एक चीज ये है कि यहाँ पर आपको इतना प्रॉपर लेवल मिल रहा था, आपको समझ आया कि यहाँ पर आप शॉर्ट कर सकते हो, यहाँ से आप डाउन जा सकते हो या फिर अपना जो भी कुछ है एग्जिट करके अपना बैठ सकते हो बाहर अगर कैश में हो तो। इसी तरह से यहाँ पर भी लेवल मिलेगा, अभी आपको जल्दी से कूदने की जरूरत नहीं है। प्लस अगर ये सच में यहाँ से ब्रेकआउट होना ही है तो आपको अच्छी मूव मिलेगी, एक आप स्विंग पूरी राइड भी कर पाओगे इस तरह की। तो अभी Shorters को बाहर बैठ बैठ जाना चाहिए, फिर यहाँ पर कुछ रिटेस्ट मिलता है, फिर कुछ यहाँ पर कोई मूव मिलती है एंड then sudden breakdown आता है, तो फिर से चांस मिलेगा। तो बेटर है कि अभी इस पॉइंट तक यानी 18,100 तक आराम से बैठे और फिर देखें कि हमें क्या मौका मिलता है अपना 15 मिनट्स या आवरली चार्ट पे। ठीक है, तो यहाँ पर मैं इस वीडियो को एंड करता हूँ। तो दोनों के लिए अभी क्वेश्चन एरिया है और यहाँ पर दोनों को बाहर बैठ के एक बार देखना चाहिए कि किस तरह की मूव आती है। तो यहाँ पर इस वीडियो को एंड करता हूँ। Thank you.